दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगाऊं एक दो चीज और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप अपने घर में अकसर मच्छर मारने वाली दवाएं इस्तेमाल करते हैं अलग अलग नामों से बजार में बिकती हैं कोई जो है लिक्विड फॉम में आती है आप उसको लगा देते हैं कोई तो टिकिया के फॉम में आती है आप उसको इस्तेमाल करते हैं कोई तो कॉयल के फॉम में आती है आप उसको इस्तेमाल करते हैं कॉयल के रूप में मच्छर मारने वाली कोई भी दवा इस्तेमाल करें तिकिया के रूप में इस्तेमाल करें या लिक्विड के रूप में इस्तेमाल करें उनमें जो इस्तेमाल होने वाला केमीकल है वो डी एथिलीन है वो मेलफो क्वीन है और वो फॉस्फीन है ये तीन खतरना केमीकल हैं जो इस्तेमाल होते हैं और ये तीनों केमीकल यूरोप और अमेरिका के 56 देशों में बंद हैं और 20 साल से बंद हैं हम हमारे गर में छोटे-चोटे बच्चों के ऊपर वो लगा के छोड़ देते। मैंने कई गरों में देखा दो महीने के तीन महीने के छोटे-चोटे बच्चे सो रहे हैं और उनके नजदीक में वो कॉईल जल रहा है जिसका धुआ नाक के रास्ते से बच्चे के फेफ़डे में उतर रहा है वेग्यानिकों का ये कहना है कि ये मच्छर मारने वाली दमाएं अंत में मनुश्य को मार देती है कई बार क्या होता मच्छर तो इन से मरते नहीं है मनुश्य मर जाते हैं जिनके लिए ये दवाएं इस्तेमाल हो रही और ज्यादातर इन दवाँ का व्यापार डी एथलीन का व्यापार, फॉस्फीन का व्यापार हिंदुस्तान में विदेशी कमपनियों के कंट्रोल में हैं और वो अंदादूंद केमिकल इंपोर्ट करके लाके बेच रहे हैं और भारत की कुछ स्वदेशी कमपनियां भी बनाकर उनको बेच रहे हैं तो आप जड़ा सोचिए आपकी सुरक्षा के लिए, आत्मरक्षा के लिए आप कम से कम ये चीज़ें इस्तेमाल करना बन करिए फिर आप बोलेंगे मच्छर तो हैं, उनका तो क्या उपाए है सबसे अच्छा उपाए है मच्छर दानी लगा के सोईए स्वदेशी है, सस्ती है, क्वालिटी में अच्छी है सारे देश में उत्तर से दक्षिन पूरव से पश्चिम मिलती है और कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई एक्सपाइरी डेट नहीं है एक बार खरीदी तो बीस-पच्चीस साल चलेगी और तरह तरह की मच्छरदानिया आने लगी है अब तो वो डंडे वाली जरूरत नहीं है एक हुक में लटका दीजे, वो आती है आप ऐसे खोल के सोजाईए आती है नहीं तो चादर की तरह से ओड़ के सोजाईए, कुछ नहीं कर सकते तो यह मच्छर मारने वाली दवा से तो अच्छी है मच्छर मारने वाली दवाएं खरीदे हैं, विदेशी कंपणियों को मुनाफ़द है उससे अच्छी अपनी मच्छरदानी है और आप चाहें, तो एक छोटा प्रयोग और करके देख सकते हैं नीम होता है ना नीम, नीम का तेल बाजार में मिलता है तो नीम का तेल ऐसे जलाएं दीपक के रूप में एक दीपक ले लें, उसमें रूई की बाती बनाएं नीम का तेल जलाके दीपक को रख दें वो दीपक जितनी देर जलेगा एक भी मच्छर कमरे में नहीं आएगा इतना सस्ता और सरल उपाए नीम का तेल बजार में 30-40 रुपई लीटर मिलता है एक लीटर तेल खरीदेंगे बड़े आराम से 3-4 महीने चलता है और दूसरा एक तरीका है गाय के गोबर से बनी हुई अगरबत्ती और गाय के गोबर से बनी हुई धूबत्तियां भी बजार में अब आ गई है कई गोशालाएं उनको बनाती है उनको जला कर आप सो जाईए वो भी मच्चर को बगाती हैं और quality में मच्चर अगरवत्ती से अच्छी अगर गाई के गोबर की अगरवत्ती धूबद्ती जलाएंगे तो पैसा किसी गोशाला को मिलेगा और उससे गाई की रक्षा होगी और गाई की रक्षा के बाद अंततय देश की ही रक्षा होने वाली है और अगर आप मच्छर अगरवत्ती खरीदेंगे तो पैसा किसी विदेशी कंपनी के पास जाएगा और उस पैसे से आप क्या भी नुकसान देश का भी नुकसान हो जाएगा दोस्तो सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिल लाइक कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें